प्यारे मित्रों नमस्कार और एक बार आपका पुनः स्वागत है आपके अपने YouTube channel RANA SIR CLASSES में। जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि उत्तराखंड में 1521 रिक्त पदों पर जो पुलिस के रिक्त पद हैं उसमें चाहे वो पीएससी का हो, जनपदीय पुलिस हो या फायरमैन का हो, उसमें उत्तराखंड सरकार और उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से रिक्तियां निकाली गई है। तो उसमें आज 28 तारीख को ही ये विज्ञापन प्रकाशन की तिथि है, यानी कि आज के दिन ही विज्ञापन प्रकाशित हुआ है। और इसके जो ऑनलाइन आवेदन फॉर्म है वो दिनांक 3/1/2022 यानी कि 3 जनवरी 2022 से प्रारंभ होंगे और 16/2/2022 यानी कि 16 फरवरी 2022 तक ये आवेदन लिए जाएंगे। जो लिखित परीक्षा का अनुमानित समय है वो जून 2022 है, यानी कि चुनाव के बाद ही ये इसकी जो परीक्षा, लिखित परीक्षा है वो होगी। पर लिखित परीक्षा से पूर्व, जैसा कि बताया गया है कि लिखित परीक्षा से पूर्व ही जो इसके शारीरिक योग्यता की परीक्षा है वो होनी है। तो शारीरिक योग्यता की परीक्षा के लिए आप लोग अपने आप को तैयार रखें। तो इसमें सबसे पहले आपको जो महत्वपूर्ण बात है जो ध्यान में रखनी है इस आवेदन को करने से पूर्व, वो है जो नए अभ्यर्थी हैं जिन्होंने अभी तक UKSSC की वेबसाइट पर ओटीआर नहीं भरा है, ओटीआर यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, वो सबसे पहले इसके लिए ओटीआर कर लें। खासतौर से वो छात्र छात्राएं जिन्होंने इसी वर्ष इंटरमीडिएट किया है और अब तक अपना ओटीआर नहीं भरा है, वो ओटीआर अवश्य भर लें। और ओटीआर भरने से पूर्व ओटीआर भरने के जितने भी निर्देश हैं उनको अवश्य ध्यानपूर्वक पढ़ लें ताकि आपका ओटीआर गलत ना हो। तो ओटीआर से संबंधित अगर कोई समस्या आपको आती है तो आप इन टोल फ्री नंबर पर और इस व्हाट्सएप नंबर पर और इसके अतिरिक्त जो ये मेल आईडी दी गई है चयन आयोग at the rate Gmail dot com, इस मेल आईडी के माध्यम से आप अपनी अगर कोई समस्या आपको आती है तो उस समस्या का निस्तारण पा सकते हैं। तो अब भर्ती के संबंध में कुछ बात कर लेते हैं। जो उत्तराखंड पुलिस आरक्षी पुरुष की जो भर्ती है उसके लिए ये पदों का विवरण दिया गया है। इसे आप पॉज करके देख सकते हैं कि किस श्रेणी में कितने पद दिए हैं, क्योंकि इस पर अगर विस्तारपूर्वक चर्चा की जाए तो वीडियो काफ़ी अधिक लंबा हो जाता है, तो आप पॉज करके स्वयं भी देख सकते हैं। दूसरा जो वेतनमान है वो 21,700 से 69,100 लेवल 3 के अंतर्गत ये पद आता है और अराजपत्रित पद ये होता है। शैक्षिक अर्हता की बात करें तो इंटरमीडिएट परीक्षा आपकी उत्तीर्ण होनी चाहिए, चाहे आप यूके बोर्ड से हो या अन्य किसी बोर्ड से, पर आप इंटरमीडिएट परीक्षा पास होने चाहिए। इसके बाद शारीरिक अर्हता की बात करें तो जो सामान्य और ओबीसी के और इसके अतिरिक्त अनुसूचित जाति के अभ्यर्थी हैं उनके लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट रखी गई है। पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए 160 सेंटीमीटर और अनुसूचित जनजाति एसटी के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर जो ऊंचाई है शरीर की वो रखी गई है। और सीने की माप इस प्रकार दी गई है, अठहत्तर सेंटीमीटर, अठहत्तर पॉइंट आठ सेंटीमीटर से तिरासी पॉइंट आठ सेंटीमीटर तक। और पर्वतीय क्षेत्र और अनुसूचित जनजाति के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए छिहत्तर पॉइंट तीन से इक्यासी पॉइंट तीन सेंटीमीटर। तो ये आप अपने इस प्रकार की माप को आप तो ज़रूर सुनिश्चित कर लें ताकि आप जो शारीरिक अर्हता है उसको पूर्ण कर सकें। और एक नोट स्पेशल दिया गया है कि सीने में कम से कम पाँच सेंटीमीटर का फुलाव आवश्यक है, तो इस चीज़ पर आप विशेष ध्यान दें। उसके पश्चात जो पर्वतीय क्षेत्र का निर्धारण है तो उसमें स्पष्ट लिखा गया है कि देहरादून, पुरी, चकराता, इसको आप पॉज करके पढ़ सकते हैं कि कहाँ कहाँ पर्वतीय क्षेत्र है। तो जो उत्तराखंड के नौ जिले हैं वो पूरी तरह पर्वतीय क्षेत्र में आते हैं और इसके अतिरिक्त जो बचे हुए चार जिले हैं उनके कुछ क्षेत्र को पर्वतीय क्षेत्र में रखा जाता है। शारीरिक दक्षता परीक्षण यानी कि जो आपको पास आउट करनी है जिसके बाद ही आप लिखित परीक्षा के लिए योग्य होंगे, तो उसके लिए पचास प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य है, जो कि सौ अंकों की पूर्ण परीक्षा होगी, जिसमें क्रिकेट बॉल थ्रो कितना आप फेंकने पे आपको कितने अंक मिलेंगे इसको भी आप देख सकते हैं और इसकी प्रैक्टिस भी आप उसके पश्चात कर सकते हैं। लंबी कूद को देख सकते हैं, चिनिंग अप को देख सकते हैं, दंड बैठक है, दंड है यानी कि जो एक तो बैठक होती है दंड बैठक जिसमें आप उठक बैठक करते हैं, दंड यानी कि जो आप डिप्स मारते हैं उसके नंबर इसमें निर्धारित किए गए हैं और इसमें अच्छे से अच्छे अंक लाने वाले अभ्यर्थियों को कहीं ना कहीं लिखित परीक्षा में कम अंक भी होने पर सफलता के जो चांसेस हैं वो बहुत अधिक होते हैं, तो इसलिए आप इस पर अधिक मेहनत अवश्य करें। उसके अतिरिक्त जो फायरमैन है उसके पदों का विवरण भी यहाँ दिया हुआ है, आप देख सकते हैं कि किस श्रेणी में कितने पदों को की विज्ञप्ति आई हुई है। यहाँ भी जो बाकी चीज़ें हैं वो लगभग समान है और जो ये शारीरिक दक्षता है वो भी लगभग लगभग समान है, फिर भी आप उसे पॉज करके देख सकते हैं या फिर UKSSC की वेबसाइट पर जाकर संपूर्ण पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं और उसका अध्ययन कर सकते हैं। उसके पश्चात जो पर, जो अभ्यर्थी यहाँ पचास प्रतिशत अंक प्राप्त कर लेते हैं उनकी सौ अंकों की एक लिखित परीक्षा होगी जो कि दो घंटे की होगी और उसकी तैयारी भी इस चैनल के माध्यम से बाद में कराई जाएगी।
तो अगर आप उस तैयारी में अपना प्रतिभाग करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि आपको जब भी इसकी तैयारी कराई जाए तो आपको उसकी जानकारी मिल सके। तो जो लिखित परीक्षा है उसमें भी 35 प्रतिशत अंक लाना अनुसूचित जनजाति श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए और अनुसूचित जाति की श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए अनिवार्य है और जो ओबीसी और सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी हैं उनके लिए पैंतीस प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, वरना वो लिखित परीक्षा में अनर्ह माने जाएंगे। यानी कि करीबन करीबन सौ में से पैंतालीस नंबर ओबीसी और सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए और पैंतीस नंबर एसटी व एससी के अभ्यर्थियों के लिए लाना अनिवार्य होगा। तो इसमें अन्य जो महत्वपूर्ण बात है लगभग सब समान है और जो आयु सीमा है इसका भी आप विशेष ध्यान रखें, 18 वर्ष से लेकर और 22 वर्ष हो, होगी और इसमें एक वर्ष की छूट दी गई है। तो इस प्रकार 18 वर्ष से लेकर जो अग्निशमन फायर महिला के पद हैं वो 18 वर्ष से लेकर 25 वर्ष तक होगी और एक वर्ष की छूट दी गई है। तो इस प्रकार 18 वर्ष से लेकर 26 वर्ष तक की आयु के अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त जो इसमें महत्वपूर्ण पार्ट है, आप एक बार आवेदन करने से पूर्व अपने जो ये संपूर्ण विवरण है इसका अध्ययन अवश्य कर लें, ताकि किसी भी प्रकार की गलती की कोई गुंजाइश न रहे। कई बार ऐसा होता है कि आप सब कुछ प्राप्त कर लेते हैं किंतु फॉर्म गलत भरा होता है, जिस कारण आपका सिलेक्शन रुक जाता है। तो एक बार आपसे एक निर्देश कह सकते हैं या एक सलाह कह सकते हैं कि आप फॉर्म भरने से पूर्व यू आयोग की वेबसाइट पर जाकर इसका अध्ययन अवश्य कर लें, उसके पश्चात ही अपना ओटीआर और फॉर्म फिलअप करें। आशा है वीडियो हमेशा की तरह आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने मित्रों, अपने सहयोगियों, अपने भाई बहनों को इसे शेयर अवश्य करें ताकि वो भी इसका लाभ ले सकें। फेसबुक के माध्यम से, इंस्टाग्राम के माध्यम से या व्हाट्सएप के माध्यम से आप इसे शेयर करके हमारा सहयोग कर सकते हैं। आपके सहयोग से ही चैनल उत्तरोत्तर प्रगति पथ पर अग्रसर है। तो आपसे निवेदन है कि जिस प्रकार आप पीछे भी वीडियोस को काफ़ी अधिक मात्रा में शेयर करते रहे हैं, अब भी इसी प्रकार वीडियो को शेयर अवश्य करते रहें ताकि वीडियो का जो लक्ष्य है कि अधिक से अधिक लोग वीडियो के माध्यम से लाभान्वित हो सकें, वो लक्ष्य की प्राप्ति हो सके। हमसे और चैनल से जुड़े रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत आभार। धन्यवाद।